Module 76, case of paromania. अब हम एक केस को डिस्कस करेंगे। उस केस की हेल्प से आपको ये पता चलेगा कि मैनिफेस्टेशन ऑफ दी सिम्टम्स कैसे होती है, या जब एक क्लाइंट रेफ़र होता है क्लिनिकल सेटिंग में तो उसके किस किस्म का जो है वो कंप्लेंट्स होती हैं, या उसकी लाइफ हिस्ट्री जो है वो किस किस्म की होती है। तो here we will discuss about a case. Okay, ये जो केस है ये नाइन ईयर ओल्ड बॉय का है जिसको सेपरेशन एंजाइटी डिसऑर्डर था, उसके साथ साथ इसे एनकोप्रेसिस की जो थी कंप्लेन थी। अब इसको जो पैरोमेनिया है वो ten days after the use of escitalopram जो है वो स्टार्ट हुआ, ठीक है। यानी जब उसने मेडिकेशन स्टार्ट की तो उसके फ़ौरन बाद यानी दस दिन के बाद उसे पैरोमेनिया के जो सिम्टम्स थे वो आना शुरू हो गए। अब ये जो केस है वो थेरेपिस्ट को क्यों रेफ़र हुआ? Because of his soiling, over anxiety, shyness, fear and difficulty in sleeping alone, ठीक है। अब जब ये सारे प्रॉब्लम्स uh, सामने आए तो उसकी मदर जो है uh, वो उसको थेरेपिस्ट के पास लेकर आई and his mother reported that के फीकल सॉइलिंग जो है वो पाँच साल की उम्र के बाद से रियली ऑब्ज़र्व की गई थी, बट अब जिस वक्त वो उसको लेकर आई है उस वक्त वो जो है वो अप्रॉक्सीमेटली एवरी डे जो है वो रिपोर्ट हो रहा है। तो if you see कि जो बच्चा है वो नौ साल का है जिस वक्त वो क्लिनिक में आया है और फाइव ईयर की एज तक उसको आ, जो उसकी फीकल सॉइलिंग थी वो ख़त्म हो गई हुई थी, बट now अब जो टाइम है उसके नौ साल की उम्र का, उसके दौरान ये बच्चा जो है वो बार बार फीकल सॉइलिंग कर रहा है। तो ही she also reported कि <clears throat> वो जो है कि वो बहुत ज़्यादा स्टबन हो गया है और एंग्री हो गया है towards his mother whenever she ask him to go to the toilet. तो uh, जो उसकी स्टबननेस है और एंगर का प्रॉब्लम जो है uh, वो uh, भी उसके में रिपोर्ट हो रहा है। जो मेडिकल रिकॉर्ड है उस वो बता रहा है कि किसी किस्म की ऑर्गेनिक एटियोलॉजी नहीं है, यानी किसी किस्म का न्यूरोलॉजिकल डेफिसिट नहीं है। इस वजह से जो बच्चा है उसे रेफ़र किया गया साइकेट्रिक आउट पेशेंट क्लिनिक की तरफ। अब because of fear उसकी मदर रिपोर्ट करी है कि वो अलोन कमरे में नहीं रह पाता और साथ साथ वो सारी रात सो भी नहीं पाता, ठीक है। लेकिन जो उसके एकेडमिक रिकॉर्ड है वो बेहतर है, वो अच्छा है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन उसकी जो बैड स्मेल उसकी बॉडी से आती है फीकल सॉइलिंग की वजह से, उसकी वजह से अक्सर उसको स्कूल के अंदर एलियनेशन का सामना करना पड़ता है या जो बच्चे हैं वो उसको रेडिकुल रेडिकुल करते हैं, ठीक है। उसके बाद वन मंथ लेटर क्या है, जब सेकेंड साइकेट्री एग्जामिनेशन हुआ, उसकी मदर ने एम्फसाइज़ किया इस बात पे कि जो उसका फियर और ओवर एंजाइटी है वो तो डिमिनिश हो गया है, इवन फिकल सॉइलिंग जो है वो भी ख़त्म हो गई है, लास्ट वीक के दरमियान नहीं आई। लेकिन हो क्या रहा है कि आ, उसके बाद से उस बच्चे ने फायर जो है वो सेट करना शुरू कर दी है, ठीक है। और ऐसा कब हुआ, टेन डेज़ के बाद जब उसने एसिटालोप्राम जो है वो उस, आ, की टैबलेट जो है वो लेना शुरू की, ठीक है। अब उसकी वजह से वो कह रही है कि वो ही tried to set fires at home और outside at least once a day, ठीक। तो जैसा हमें डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया में हमने पढ़ा था कि मोर देन वन टाइम जो है वो फायर जो है वो सेट कर रहा हो, ठीक है। और वो फायर जो है वो सेट कर रहा है कहाँ पे, होम के अंदर, to set the fire in the home. लेकिन उसके बाद उसकी मदर कहती हैं कि जैसे ही वो नोटिस करती हैं वो फौरी तौर पर फायर को एक्सटिंग्विश करने की uh, कोशिश uh, करती हैं कि वो फौरी तौर पे बुझ जाए, ठीक है। इसके अलावा उसकी मदर ने जो इम्पॉर्टेंट चीज़ रिपोर्ट की वो ये कि इससे पहले उसने इस टाइप का बिहेवियर कभी भी शो नहीं किया। तो स्टार्टेड एज अ क्यूरियोसिटी, तो जैसे आ, हमने देखा था कि जो डी एस एम फाइव का क्राइटेरिया है उसमें ये है कि बच्चा जो है वो क्यूरियोसिटी की बेसिस के ऊपर भी फायर सेटिंग करना शुरू करता है और ये प्लेजर सीख कर रहा था और रिलैक्स फील करता था जब वो फायर सेट कर देता है। और इसके साथ साथ she said कि it is impulsive in manner, यानी एकदम से सडनली वो ऐसी एक्टिविटीज़ को करता था और उसकी स्लीप पैटर्न भी नॉर्मल थी और किसी किस्म की मूड एलिवेशन जो है वो रिपोर्ट नहीं की गई, यानी किसी किस्म की मैनिक एपिसोड या हाइपोमैनिक एपिसोड उसके अंदर नहीं मिली, ठीक है। इसी तरह नो साइकोटिक और manic sign, hallucination, grandiosity, irritability, flight of ideas उसके अंदर नहीं मिला। जैसा हमने ये कहा था कि हम उस वक्त तक पैरोमेनिया नहीं डायग्नोज करेंगे जब तक हमें ये चीज़ का कंफर्म ना हो जाए कि उसके अंदर किसी किस्म की <clears throat> मैनिक एपिसोड आ रही हैं, हेलुसिनेशंस हो रही हैं, डिल्यूजन्स हो रहे हैं, इस किस्म की कोई उसके अंदर साइन नहीं होने चाहिए, ठीक है। तो जो ब्लीड कंप्लीट उसका ब्लड काउंट था, बायोकेमिकल एनालिसिस था, थायराइड फंक्शंस थे, वो भी किसी किस्म का एबनॉर्मेलिटी जो है वो उसकी बॉडी में बायोलॉजिकल एबनॉर्मेलिटी रेफ़र नहीं कर रहे थे, ठीक है। तो दैट्स वाई कि अकॉर्डिंग टू डी एस एम फाइव इसे पैरोमेनिया जो है वो डायग्नोज किया गया because of his repetitive fire setting behavior despite his family's attempt to prevent it and the pleasure he took from his behavior, ठीक है। तो ये जो हमने बहुत इंपॉर्टेंट बात शुरू में पढ़ी थी कि उसका रेपिटेटिव बिहेवियर होगा फायर सेटिंग में और वो उससे प्लेजर जो है वो सीक करेगा।
तो वो बेसिकली प्लेज़र सीक कर रहा है इस सारी एक्टिविटी से, फायर सेटिंग से। तो that's why the child was diagnosed as pyromania. Thank you.